हेलो, इस वीडियो में हम Page Layout टैब के Arrange Group के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पिक्चर इंसर्ट करेंगे। तो पिक्चर को इंसर्ट करने के लिए यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद पिक्चर कमांड यहाँ पे जाएंगे और इसके मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे कि कहाँ से पिक्चर हमने इंसर्ट करनी है, दिस डिवाइस यहाँ से करनी है या कोई ऑनलाइन पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट करनी है। हम यहाँ पे दिस डिवाइस यहाँ से अपने डिवाइस से ये पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ से पिक्चर इंसर्ट करेंगे। जैसे हमने एक ये पिक्चर, इसके बाद एक ये, इसके बाद एक ये, हमने तीन पिक्चर यहाँ से इंसर्ट करनी है। इसके बाद इंसर्ट पे क्लिक किया। इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये पिक्चर्स आ जाएंगी। आने के बाद यहाँ पे इनका ग्रुप बना हुआ है, इसको हम यहाँ पे बार क्लिक करेंगे। ये क्लिक किया, इसके बाद इसको यहाँ पे रखा, इसके बाद इसको यहाँ पे रखा है, इसके बाद इसको यहाँ पे रखा। ये तीन पिक्चर हमने यहाँ पे रखी। ये देखो यहाँ पे इसको सेट किया, इसको यहाँ पे सेट किया, ये इसको यहाँ पे सेट किया और इसको यहाँ पे सेट किया और इसको रीअरेंज कर दिया। ये देखो यहाँ से ये तीन पिक्चर्स हमने यहाँ पे इंसर्ट कर दी। इंसर्ट करने के बाद ये फॉर्मेट टैब यहाँ पे बन जाएगा। बनने के बाद यहाँ पे हम पिक्चर स्टाइल ये लगाएंगे हर एक पिक्चर के लिए। हमने हर एक पिक्चर के लिए जैसे ये सेकंड वाला ये स्टाइल यहाँ पे लगाया, इसके लिए भी हमने ये स्टाइल लगाया सेकंड, इसके लिए भी ये सेकंड वाला स्टाइल हमने अप्लाई कर दिया। इसके बाद ये जो पिक्चर का ये जो बॉर्डर है इसको हम चेंज करेंगे। तो जैसे इसका पिक्चर का बॉर्डर, इसका कलर चेंज करना है तो हम यहाँ पे पिक्चर बॉर्डर पे जाएंगे और यहाँ से कोई कलर सेलेक्ट करेंगे। जैसे हमें ये कलर चाहिए या ये कलर चाहिए, ये चाहिए। जैसे सपोज करो हमें ये, ये कलर चाहिए तो हमने इसका बॉर्डर ये सेट कर दिया। इसके बाद अगली पिक्चर यहाँ पे क्लिक किया, इसका भी हमने चेंज किया बॉर्डर। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये बॉर्डर इसका रखा। इसके बाद इस पिक्चर पे क्लिक किया, इसका भी बॉर्डर चेंज कर दिया, इसका बॉर्डर हमने यहाँ पे ये रखा डार्क ब्लू। ये देखो तीनों का बॉर्डर हमने यहाँ पे सेट कर दिया। करने के बाद इसके बाद Arrange Group हम यहाँ से भी कर सकते हैं। ये देखो फॉर्मेट टाइप का यहाँ पे Arrange Group बना हुआ है जिसमें ये कमांडें दी गई हैं, bringforward, send backward. अगर हम यहाँ से करना चाहते हैं तो यहाँ से भी इसको कर सकते हैं। इसके बाद अगर यहाँ से नहीं करना है तो हम यहाँ पे Page Layout टैब पे जाएंगे। इसके बाद Arrange Group यहाँ पे जाएंगे और इन सभी कमांडों को यहाँ पे करेंगे।
तो यहाँ पे सबसे पहले ये है Bring Forward, Bring Forward, इसके बाद है Send Backward, इसके बाद है Selection Pane, इसके बाद Align, इसके बाद है ग्रुप, इसके बाद है Rotate। इन सभी को यहाँ पे करेंगे। तो इनको करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले इनका ये देखो, ये जैसे यहाँ पे Send Backward है, जैसे यहाँ पे रखा हमने पिक्चर को, इसको उठा के यहाँ पे रखा, ये देखो एक दूसरे के ऊपर हमने ये पिक्चर रखी। रखने के बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो पिक्चर है सबसे ऊपर, ये जो पिक्चर है ये इस पिक्चर के पीछे चली जाए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे Send Backward, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे, Send Backward और इसके बाद सेंड टू बैक। तो अब सबसे पहले हम यहाँ पे Send Backward इसको समझेंगे। ये जो सबसे ऊपर जो पिक्चर है इसको अगर हम ये इसके नीचे लाना चाहते हैं, ये जो बीच वाली पिक्चर है इसके पीछे लाना चाहते हैं, तो इसको कैसे करेंगे, इसको हम यहाँ पे Send Backward करेंगे। तो ये जो पिक्चर है इसके पीछे चली जाएगी, ये जो सेंटर वाली है इसके पीछे चली जाएगी, ना कि इसके पीछे जाएगी, ये इसके पीछे चली जाएगी। ये देखो Send Backward यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो पिक्चर थी इसके पीछे ये पिक्चर चली गई, लेकिन ये जो पिक्चर है इसके पीछे नहीं गई है। इसको देखने के लिए यहाँ पे इसको साइड में करते हैं। ये देखो ये जो पिक्चर है इसके पीछे नहीं है। अगर हम इसको और पीछे लाना चाहते हैं, पिक्चर के यहाँ पे बॉर्डर पे क्लिक करेंगे और इसके बाद फिर यहाँ पे जाएंगे और Send Backward यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब ये देखो ये जो पिक्चर है इसके पीछे ये चली जाएगी, ये पिक्चर ऊपर आ गई और ये पिक्चर इसके पीछे चली गई। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो पिक्चर हमने सबसे पीछे लगाई हुई है ये पिक्चर इस पिक्चर के ऊपर आ जाए, ये जो ये पिक्चर है इसके ऊपर आ जाए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे Bring Forward यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारे पास दो ऑप्शन आ जाएंगे, Bring Forward और ब्रिंग टू फ्रंट। तो हमने यहाँ पे Bring Forward करना है। ये जो ये वाली पिक्चर है, ये ऑरेंज बॉर्डर वाली, इसको हमने यहाँ पे डार्क ब्लू बॉर्डर इसके ऊपर लाना है। तो इसको लाने के लिए हम क्या करेंगे, Bring Forward यहाँ पे क्लिक किया इस बॉर्डर पे, ये जो है ऑरेंज बॉर्डर यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे Bring Forward यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे Bring Forward यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो इस पिक्चर के ऊपर ये ऑरेंज बॉर्डर वाली पिक्चर आ गई है। ये देखो ये, ये जो पिक्चर है इसके ऊपर आ गई है। अब अगर हम इसके ऊपर लाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे ऑरेंज बॉर्डर इस पिक्चर पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे Bring Forward, इसके Bring Forward यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये जो ऑरेंज बॉर्डर वाली पिक्चर है ये सबसे ऊपर आ जाएगी। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो ऑरेंज बॉर्डर वाली पिक्चर है ये एक एक करके पीछे ना जाए, ये सबसे पीछे एक साथ चली जाए, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे Send Backward यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे और इसके सेकंड जो ये ऑप्शन है सेंड टू बैक यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो ऑरेंज बॉर्डर वाली पिक्चर है इन दोनों पिक्चरों के पीछे ये चली जाएगी। ये देखो सेंड टू बैक यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सबसे पीछे चली गई है ऑरेंज बॉर्डर वाली पिक्चर, ये देखो इसके पीछे भी चली गई है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो ऑरेंज बॉर्डर वाली पिक्चर है ये फ्रंट में आ जाए, इन दोनों पिक्चरों के फ्रंट में आ जाए, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे इसके ऑरेंज बॉर्डर यहाँ पे क्लिक किया पहले, इसके बाद यहाँ पे Bring Forward यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक किया, इसके बाद ब्रिंग टू फ्रंट यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये पिक्चर जो है फ्रंट में आ जाएगी, देखो दोनों पिक्चरों के ये फ्रंट में आ जाएगी। तो इस तरह हम पिक्चर्स को Bring Forward कर सकते हैं या Send Backward कर सकते हैं। इसके बाद हम ये पिक्चर्स इनको अलग करेंगे, ये देखो अलग अलग यहाँ पे रखेंगे, ये यहाँ पे रखी, ये पिक्चर यहाँ पे रखी। इसके बाद आगे है Selection Pane. तो अगर हम ये हमारे पास जितने ऑब्जेक्ट है इनकी हम लिस्ट देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे Selection Pane पे क्लिक करेंगे। तो जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये Selection Pane यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया Selection Pane पे, तो ये Selection Pane यहाँ पे राइट हैंड साइड में आ गया। आने के बाद यहाँ पे ये देखो जितनी भी पिक्चर है ये यहाँ पे दी गई है। जैसे यहाँ पे क्लिक किया, ये हमारी ये पिक्चर है पिक्चर सिक्स, ये इसका नेम है। यहाँ पे ये पिक्चर अगर हमें नहीं चाहिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे पिक्चर यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये सेलेक्ट हो गई। सेलेक्ट होने के बाद यहाँ पे आइज़ का यहाँ पे सिंबल बना हुआ है, अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये पिक्चर यहाँ से हाइड हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये पिक्चर यहाँ से हाइड हो गई। इसके बाद पिक्चर नंबर फोर यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो ये देखो ये पिक्चर सेलेक्ट हो गई, ये भी नहीं चाहिए हमें तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो आई सिंबल यहाँ पे क्लिक किया, ये भी यहाँ से हाइड हो गई। इसके बाद यहाँ पे पिक्चर टू, ये पिक्चर टू इसका नेम है, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेलेक्ट हो गई। इसके बाद इसको भी हाइड करना है, यहाँ पे आई सिंबल इस पर क्लिक किया तो ये भी यहाँ से हाइड हो जाएगी। अगर ये हमें वापस चाहिए, जैसे ये पिक्चर सिक्स ये वापस चाहिए तो यहाँ पे हम आइज़ के सिंबल पे दोबारा क्लिक करेंगे, ये यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो यहाँ पे आ गई। इसके बाद अगली चाहिए, ये अगली आ गई। इसके बाद अगली चाहिए तो आइज़ के सिंबल पे हमने दोबारा क्लिक किया, ये देखो दोबारा आ गई।
इसके बाद अगर हम ये सभी हाइड करना चाहते हैं तो हम हाइड आल पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे हाइड आल पे क्लिक किया, सभी यहाँ से हाइड हो जाएंगी। अगर सभी देखनी है हमने तो हम यहाँ पे शो आल पे क्लिक करेंगे, ये सभी यहाँ पे आ जाएंगी। इसके बाद अगर हम ये पिक्चर, ये नंबरिंग यहाँ पे दी गई है, पिक्चर नंबर सिक्स ये सबसे ऊपर है यहाँ पे, पिक्चर फोर, पिक्चर सेकंड, इसको हम यहाँ पे पिक्चर नंबर सिक्स इसको नीचे लाना चाहते हैं तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो दो बटन है, Send Backward, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो एक बार क्लिक किया, ये पिक्चर सिक्स यहाँ पे आ गई। इसके बाद यहाँ पे चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये पिक्चर यहाँ पे आ जाएगी। अगर ये ऊपर रखनी है तो हम यहाँ पे Bringforward यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे सेकंड नंबर पे चली गई। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया है, ये फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे आ गई। तो इस तरह से हम पिक्चर की नंबरिंग यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ऊपर करना है तो ऊपर कर सकते हैं, नीचे लाना चाहते हैं तो नीचे कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से हम Selection Pane को बंद करेंगे, यहाँ पे क्लोज बटन पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ से चली जाएगी। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, Selection Pane यहाँ से चली गई। इसके बाद आ गया है Align. तो Align को समझने के लिए जैसे सपोज करो ये हमारे पास तीन पिक्चर्स हैं, हम ये पिक्चर्स, ये पिक्चर्स फर्स्ट वाली है, इसको थोड़ा बड़ा करते हैं। ये ये देखो बड़ा, इस फर्स्ट पिक्चर को हमने बड़ा कर दिया। बड़ा करने के बाद ये जो दो पिक्चर्स है, ये पिक्चर्स हमें Align करनी है। जैसे ये सभी पिक्चर्स हमें इस पिक्चर के लेफ्ट साइड में रखनी है, या ये राइट साइड में रखनी है, या टॉप में रखनी है यहाँ पे, या बॉटम में रखनी है यहाँ पे, या मिडल में रखनी है यहाँ पे। तो ये काम हम इजीली कर सकते हैं। इन दोनों पिक्चरों को लेफ्ट राइट सेंटर या टॉप या बॉटम में कर सकते हैं। इसको करने के लिए हम यहाँ पे इन तीनों पिक्चर्स को सिलेक्ट करेंगे। ये इसके बाद यहाँ पे कंट्रोल की प्रेस की, यहाँ पे सेकंड पिक्चर पे क्लिक किया, ये सेकंड पिक्चर यहाँ पे सिलेक्ट हो गई। फिर कंट्रोल की प्रेस करके रखा और थर्ड पे क्लिक किया, ये तीनों पिक्चर यहाँ पे सिलेक्ट हो गई। सिलेक्ट होने के बाद यहाँ पे ये Arrange Group यहाँ पे ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद यहाँ पे हम मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, जब हम इसको Align लेफ्ट करेंगे तो ये लेफ्ट साइड हो जाएगी। इस पिक्चर, ये जो पिक्चर हमने बड़ी की हुई है, इस पिक्चर के ये लेफ्ट साइड में हो जाएगी, यहाँ पे आ जाएंगी ये दोनों पिक्चर। तो इसको हम यहाँ पे करके देखेंगे। यहाँ पे Align लेफ्ट, यहाँ पे Align लेफ्ट किया तो ये देखो ये दोनों पिक्चर इस पिक्चर के यहाँ पे लेफ्ट साइड में आ गई। अगर हम इसको यहाँ पे फिर गए Align सेंटर किया तो ये पिक्चर दोनों सेंटर में हो जाएंगी। ये देखो सेंटर, तो ये दोनों पिक्चर यहाँ पे सेंटर में होगी। अगर हम ये राइट साइड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएंगी, राइट साइड आ जाएंगी। ये देखो Align राइट किया, ये राइट साइड में आ गई दोनों पिक्चर।
इसके बाद अगर टॉप में करना चाहते हैं तो इसको Align टॉप, ये देखो टॉप में किया, ये टॉप में चली गई इस पिक्चर के दोनों पिक्चर। इसके बाद अगर बॉटम करेंगे तो ये बॉटम में आ जाएगी पिक्चर के, ये देखो बॉटम, ये बॉटम में आ गई। अगर मिडल में करना चाहते हैं इन दोनों पिक्चरों को तो हम यहाँ पे और इसके बाद Align मिडल, ये देखो मिडल में आ जाएंगी। इसके बाद आ गया है डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजेंटली, डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली। तो इसको समझने के लिए हम क्या करेंगे, इसको पहले अंडू करेंगे। ये कंट्रोल जेड प्रेस किया, ये अंडू किया, ये देखो अंडू किया। अंडू करने के बाद ये तीनों पिक्चरों को हॉरिजेंटली रखेंगे। ये देखो सपोज करो इस पिक्चर को हमने यहाँ पे कर दिया है, इसको हमने यहाँ पे रख दिया है और इसको हमने यहाँ पे रख दिया है। ये जो पिक्चर है इनको हॉरिजेंटली रखेंगे, Align डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजेंटल करेंगे तो इससे क्या होगा, ये जो गैप है ये देखो साथ साथ में गैप है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा गैप है, ये जो दोनों में गैप है ये एक समान हो जाएगा। ये देखो इसको करने के लिए तीनों पिक्चरों को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल दबा के रखेंगे, इसके बाद इसको सिलेक्ट किया, इसके बाद इसको सिलेक्ट किया, तीनों पिक्चर्स को हमने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद Align यहाँ पे जाएंगे, इसके बाद डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजेंटली यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो पिक्चर है इन दोनों के बीच में गैप और इन दोनों के बीच में गैप एक समान हो जाएगा ये। तो ये होता है डिस्ट्रीब्यूट हॉरिजेंटली। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि इसको डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकल करें तो वर्टिकल करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको रिसाइज करेंगे। जैसे यहाँ पे इसको यहाँ पे इतना सा रखा, रिसाइज किया, ये देखो इतना रखा। रखने के बाद यहाँ पे बार हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया बार। इसके बाद क्या करेंगे, हम इनको हॉरिजेंटली रखेंगे। ये एक यहाँ पे रखी, एक यहाँ पे रखी और एक हमने यहाँ पे रखी। तो ये वर्टिकली पिक्चर्स आ गई। आने के बाद ये देखो इसके बीच में गैप ये बहुत कम है और इन दोनों के बीच में गैप जो है बहुत ज़्यादा है। इसको अगर हम डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली करेंगे तो इसके बीच में दोनों के बीच में सेम गैप यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो इसके बीच में भी सेम होगा और इसके बीच में भी सेम होगा। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, तीनों को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे कंट्रोल की प्रेस करके रखेंगे एक, इसके बाद दूसरी सिलेक्ट की, इसके बाद ये तीसरी सिलेक्ट की। इसके बाद क्या करेंगे, Align कमांड पे जाएंगे और डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली किया तो ये वर्टिकली डिस्ट्रीब्यूट हो गया, दोनों के बीच में गैप देखो ये एक समान हो गया और यहाँ भी ये गैप जो है सेम यहाँ पे जो ऊपर वाला गैप है उतना ही गैप यहाँ पे नीचे आ गया। तो ये डिस्ट्रीब्यूट हमने वर्टिकली कर दिया। इसके बाद हम इन पिक्चर्स को अंडू करेंगे। ये देखो अंडू किया, अंडू करने के बाद इसके बाद ये जो सेल है, जैसे ये सेल हमें दिखाई दे रही है, ये ग्रिड लाइन बनी हुई है, ये देखो सारा ये ग्रिड लाइन है। अगर हम इन पिक्चर से ये ग्रिड लाइन हटाने जाते हैं, ये सेल हटाने जाते हैं, इसको करने के लिए हम यहाँ पे Align के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और इसके बाद व्यू ग्रिड लाइन यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो व्यू ग्रिड लाइन पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो ग्रिड लाइन थी यहाँ से ये हट जाएंगी। अगर यही ग्रिड लाइन हमें वापस चाहिए, ये जो सेल यहाँ पे आ रहे थे ये वापस चाहिए, ये ग्रिड लाइन वापस चाहिए, तो हम क्या करेंगे, फिर Align के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे व्यू ग्रिड लाइन यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने पे ये ग्रिड लाइन ये देखो वापस आ जाएंगी। इसके बाद आगे हम करेंगे ग्रुप। तो ग्रुप को करने के लिए जैसे सपोज करो ये तीन पिक्चर्स हमारे पास हैं, अगर हम इन पिक्चर्स को एक साथ लेफ्ट साइड करना चाहते हैं, टॉप में करना चाहते हैं या बॉटम में करना चाहते हैं या राइट साइड करना चाहते हैं, तो तीनों पिक्चर्स को हम एक साथ ग्रुप में करके ऐसा काम कर सकते हैं। ये देखो ये एक ही पिक्चर है, ये ग्रुप में नहीं है। अगर हम इसको ले जाएंगे तो ये एक ही पिक्चर ऊपर नीचे जा रही है। अगर हम इन तीनों को एक साथ पिक्चर को लेफ्ट, राइट या टॉप या बॉटम में ले जाना चाहते हैं तो ये करने के लिए हम क्या करेंगे, इनको ग्रुप में करेंगे। तो ग्रुप में करने के लिए हम तीनों को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल की प्रेस की और इसके बाद ये फर्स्ट यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद सेकंड पिक्चर यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद थर्ड पिक्चर यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ग्रुप यहाँ पे ओपन हो गया। ओपन होने के बाद यहाँ पे हम मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ग्रुप यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो इन तीनों का ये ग्रुप बन गया है। ये देखो यहाँ पे बॉर्डर आ गया है ये, इसका मतलब ये है कि इन तीनों का ग्रुप बन गया है। अब हम जब एक पिक्चर को उठाएंगे तो ये तीनों पिक्चर एक साथ जाएंगी। ये देखो जैसे ये पिक्चर हम यहाँ पे लेफ्ट साइड लाते हैं तो ये तीनों पिक्चर एक साथ लेफ्ट साइड आ जाएंगी। ये देखो यहाँ पे ले आए, ये यहाँ से इसको क्लिक किया और यहाँ पे ड्रैग किया लेफ्ट साइड, तो ये, ये लेफ्ट साइड आ गई। अगर हम इसको टॉप में ले जाना चाहते हैं तो ये तीनों पिक्चर एक साथ टॉप में जा रही हैं। अगर बॉटम में ले आएंगे तो ये बॉटम में आ रही हैं। अगर राइट साइड ले जाना चाहते हैं तो ये देखो राइट साइड जा रही हैं। तो इस तरह से हम इनका ग्रुप बना सकते हैं। ये पिक्चर्स ग्रुप में है। अगर हम ये फर्स्ट पिक्चर पे कोई चेंजिंग करते हैं तो ये तीनों पिक्चर्स में चेंजिंग होगी। इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर्मेट टैब पे क्लिक करेंगे। अब ये जो है फर्स्ट पिक्चर है, इस फर्स्ट पिक्चर के ये जो पिक्चर का बॉर्डर है इसका कलर हम चेंज करेंगे तो इससे क्या होगा, ये जो आगे दो पिक्चर है इनका भी बॉर्डर चेंज हो जाएगा, एक समान बॉर्डर यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे हमने पिक्चर बॉर्डर यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक किया। जैसे सपोज करो हमें यहाँ पे ये ग्रीन ये बॉर्डर चाहिए या यहाँ पे ये पर्पल ये बॉर्डर चाहिए। सपोज करो हमें यहाँ पे पर्पल ये बॉर्डर चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये ग्रुप में है तो तीनों का यहाँ पे बॉर्डर यहाँ पे चेंज हो गया। इसके बाद ये जो तीनों पिक्चर्स है ये ग्रुप में है, अगर हम इनको अनग्रुप करना चाहते हैं तो इसको करने के लिए हम फिर यहाँ पे Page Layout Tab पे जाएंगे और यहाँ पे ग्रुप के मोर बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अनग्रुप पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अनग्रुप पे क्लिक किया, ये देखो अनग्रुप यहाँ पे तीनों ये सिलेक्ट हो जाएंगी। सिलेक्ट होने के बाद यहाँ पे ये जो ब्लैंक सेल है यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये जो पिक्चर है ये अनग्रुप हो गई है। इसके बाद ये देखो जैसे ये पिक्चर है यहाँ पे इसको ऊपर नीचे ले जाना चाहते हैं तो ये देखो एक ही पिक्चर ऊपर नीचे जाएगी ये, तो ये पिक्चर यहाँ पे अनग्रुप हो गई है। इसके बाद अगर हम ये सेंटर वाली पिक्चर को ऊपर नीचे ले जाना चाहते हैं, एक ही पिक्चर ऊपर नीचे जा रही है ये, तो ये यहाँ पे अनग्रुप हो गई है। इसके बाद आगे जो है वो है रोटेट। अगर हम इस फर्स्ट पिक्चर को रोटेट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे रोटेट के मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है rotate right 90 degree, rotate left 90 degree, flip vertical, flip horizontal. तो अगर हम इसको रोटेट राइट 90 डिग्री करना चाहते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक करेंगे। ये देखो ये पिक्चर रोटेट राइट 90 डिग्री होगी। इसके बाद नीचे क्लिक करेंगे, ये रोटेट लेफ्ट 90 डिग्री हो जाएगी। इसके बाद नीचे क्लिक करेंगे, ये फ्लिप वर्टिकल होगी। इसके बाद नीचे फ्लिप हॉरिजॉन्टल होगी। तो इस तरह से हम इसको रोटेट भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने Arrange Group के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।